इस टॉपिक के अंदर हमने प्रीवियसली कंक्लूड किया था कि हमारे पास स्पेस बन चुकी है जिसके अंदर हमें कंस्ट्रक्शन अलाउड है, हम लीगल वे में कर सकते हैं। तो इस टॉपिक के अंदर हम देखेंगे कि किस तरह हमने जो है वो इंश्योर करनी है कि उस गिवन स्पेस के अंदर अगर हम चाहें कि हमने इंश्योर करने हैं डिफरेंट जो हमारी कंपोनेंट्स हैं किसी भी एक हाउस के उनको। अब यहाँ पे एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है जो मैंने पहले भी आपसे पहले project वन में भी डिस्कशन हो चुकी थी कि क्लाइंट क्लाइंट मींस जहाँ पे डेफिनेटली आप वर्क करेंगे फ्रीलांस के ऊपर, तो जो बंदा आपसे बनवा रहा है प्लान वो अपनी डिमांड्स आपको ख़ुद देगा कि वो क्या चाहता है। हाँ, आप उसको सजेस्ट कर सकते हैं, रिकमेंड ज़रूर कर सकते हैं कि सर इस तरह हो सकता है, इस तरह हो सकता है, according to for example this guideline, इस बुक के अकॉर्डिंग या स्टैंडर्ड के टी एस एस मैंने आपको रेफ़र किया था उसके अकॉर्डिंग इतना एक साइज़ होना चाहिए। लेकिन आप किसी को फोर्स नहीं कर सकते, वो आपको बताएगा कि हाँ ये जो स्टैंडर्ड्स हैं ये छोड़ना इंपॉर्टेंट है, ये अगर नहीं छोड़ेंगे तो कल को अथॉरिटी आपके डेमोलिशन भी कर सकती है, गिरा भी सकती है। बट विद इन जब स्पेस के अंदर आप आ गए हैं तो इसके अंदर टोटल फ्रीडम होती है ऑनर को, उस मालिक को जो आपका क्लाइंट होगा कि वो क्या चाहता है, वो इस घर को किस तरह बनवाना चाहता है, कितने रूम्स किस चीज़ के वो इंश्योर करवाना चाहता है। तो नॉर्मली जब हम बात करते हैं तो एक मास्टर, बड़े घरों की जब एक मास्टर बेडरूम तो लाजमी हम देते हैं, फिर एक उससे छोटा एक और बेडरूम डेफिनेटली, दो कम अज़ कम बाथरूम वाशरूम इंश्योर हो जाएंगे, किचन, लिविंग एरिया, पैशियो का कॉन्सेप्ट अभी हम लाजमी, पैशियो क्या है वो भी हम बनाएंगे भी सही कि नॉर्मली जब हम डिज़ाइन कर रहे होते हैं तो हम जिस साइड पे हमने एक तरफ तो हमने तीन साइडें तो ऑलरेडी हमारी इंश्योर्ड हैं कि उस तरफ से तो ऑलरेडी स्पेस हमने छोड़ी हुई है, बट एक साइड हमारी उस पर ऑलरेडी कोई स्पेस हमने नहीं छोड़ी, यानी डायरेक्ट दीवार के साथ कंस्ट्रक्शन है, तो क्यों ना हो कि हम वहाँ कुछ थोड़ा सा ऐसा एरिया छोड़ दें जो ओपन टू स्काई हो, यानी डायरेक्ट जिसको ऊपर से सूरज लगे और उसके अंदर हम कोई डांसिंग फाउंटेन टाइप इंश्योर कर सकते हैं, उसके अंदर हम different type of plants ensure कर सकते हैं, पौधे नज़र आ रहे हों लगे हुए, तो वो एक बहुत अच्छा व्यू आपके घर के अंदर बन जाएगा। यानी उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन नहीं है, डायरेक्ट उसको सन एक्सपोजर मिल रहा है। और उसका एक बेनिफिट ये भी होता है कि जिस साइड पे दीवार नहीं है आपकी, उस साइड से वो खिड़की काइंड ऑफ आप मतलब उन उन कमरों को जिस तरफ से ऑलरेडी आपकी कोई ओपन स्पेस नहीं है तो आप ईजिली जो है वो अपनी विंडोज़ इंश्योर कर सकते हैं। तो जब बनाएंगे तो आपको और क्लैरिटी हो जाएगी, नंबर वन। और एक और चीज़, ये तो हम जितने भी कर रहे हैं ये स्टैंडर्डाइज्ड प्लॉट है, इनको हम स्टैंडर्डाइज्ड प्लॉट कहते हैं क्योंकि ये ऑन स्टैंडर्ड साइजेस हैं। यही standard size of five marla house, one kanal house जो है वो फिफ्टी बाई नाइन्टी है, फोर ट्वेंटी फाइव। लेकिन बाज़ औक़ात इरेगुलर साइजेस साइज़ के प्लॉट्स भी आ जाते हैं। तो नंबर वन ये होता है कि जिस एरिया में वो है वो चेक करें कि उसके स्टैंडर्ड्स क्या हैं। अथॉरिटी जो आपका कंसर्न बिल्डिंग इंस्पेक्टर है उससे डिस्कशन भी आप कर सकते हैं कि आपके लिए क्या वहाँ पे स्टैंडर्ड्स अप्लाई होते हैं, कितनी स्पेसेस आपने छोड़नी है। वो जो दो फॉर एग्जांपल आपने फ्रंट इंश्योर करना है फाइव फीट, उसके बाद विद इन जो है वो फिर आपके ऊपर है कि आपने गिवन स्पेस के अंदर keeping in view clients requirement आप किस तरह एडजस्ट करते हैं। नॉर्मली तीन uh, हमने पहले भी बात की थी, प्रपोजल आप बनाते हैं, उसमें से जो उसको अच्छा लगे आपके क्लाइंट को वो पिक करता है, उसके अंदर फिर मज़ीद आपकी डिस्कशन होगी और आ, आप सब कहते हैं कि ये वाली चीज़ कर लें, और जो फिर फाइनल एक आपका डिज़ाइन होगा वो आप वहाँ पे इंश्योर कर लेंगे। सो इन सारी चीज़ों को देखते हुए अब हम बढ़ते हैं कैड की तरफ ताकि हम अपनी गिवन स्पेस के अंदर जो है वो डिफरेंट कंपोनेंट्स को एडजस्ट करें। सो, यहाँ हमने कंक्लूड किया था अपने प्रीवियस टॉपिक को, तो हमने एक जो है वो जगह बनाई थी कि ये हमारे पास यहाँ पे हम कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। अब डिपेंड करता है हमने किस तरफ से स्टार्ट करना है। आपने जिस तरफ फॉर एग्जांपल मैं बैक से यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं हम, और सबसे पहले हम क्योंकि बात करते हैं बेडरूम की, तो यहाँ पे जो है हम इंश्योर कर लेते हैं। सपोज़ ओ एंटर, क्योंकि ऑफसेट, ट्रिम और एक्सटेंड तीन कमांड इस्तेमाल होनी है। और अब क्योंकि काफ़ी सारी जगह हैं, डी आई डिस्टेंस की हम कमांड लगा लेते हैं इससे पहले, और ये आपने बार बार लगाती भी रहनी है ताकि हमें आइडिया होता रहे। तो अभी हमारे पास 73 फीट और 9 इंचेस जो है वो क्लियर स्पेस अवेलेबल है आ, हमारे पास वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जो है दैट इज़ अराउंड 43 फीट और कुछ जो है वो। तो ये हमें इट मीन्स के हमारे पास प्लेंटी ऑफ स्पेस है अभी। सो हम स्टार्ट करते हैं, ऑफसेट देते हैं ओ एंटर और से 25 फीट। मैंने इस लाइन को 25 फीट का दे दिया ऑफसेट और ओ एंटर, क्योंकि ये अंदर वाली सारी लोड बेरिंग है तो 9 इंच भी मैं इंश्योर कर लेता हूँ, 9 इंचेस। ये मैंने एक जो है वो स्पेस बना ली है और मैं समझता हूँ कि यहाँ पे मैंने जो है वो एक मास्टर बेडरूम देना है थोड़ा सा बड़ा, और एक और बेडरूम यहाँ पे इंश्योर करना है। ये आपको पहले भी एक, एक चीज़ बड़ी क्लियर बताई थी कि जब भी आपने डिज़ाइनिंग स्टार्ट करनी है तो डायरेक्ट डिज़ाइनिंग कैड पे नहीं करनी। हमेशा जब भी हम डिज़ाइन करना बनाने लगेंगे तो सबसे पहले हम उसको स्केच करेंगे अपने किसी पेपर के ऊपर, किसी ग्राफ पेपर के ऊपर, और जब हमें लगेगा कि बहुत राइटली स्केच हो चुका है उसके बाद हम उसको लेकर आएंगे इन कैड। अगर हम डायरेक्ट कैड के अंदर बनाएंगे तो हमारे लिए प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो सबसे पहले साइट के ऊपर जाकर, जहाँ पे अगर आप साइट पे पहुँच सकते हैं तो साइट पे पहुँचिए, अदरवाइज़ जो भी आपकी रिक्वायरमेंट्स हैं आप सबसे पहले उसको पेपर पर लेकर आएँ। पेपर पर लेने और ग्राफ पेपर सबसे परफेक्ट होता है। उसके बाद आप जो है वो उसको आके कैड पे जब ड्रॉ करेंगे तो आपके लिए ड्रॉ करना आसान होगा। तो स्केच पेपर आपका बना हुआ है ऑलरेडी सपोज, और ये हमने दे दिया कि हमारा यहाँ पे बेडरूम आना है। अब हमने उसकी हॉरिजॉन्टल डायमेंशन देनी है। सो से जो है।
ओ एंटर ऑफसेट है और हम इसको सेवनटीन फीट कर सकते हैं, सिक्सटीन सपोज सिक्सटीन कर लेते हैं, काफ़ी बड़ा हो जाएगा। सो ये हमारे पास जो है वो सिक्सटीन और ओ एंटर ऑफसेट और इसको हम कर लेते हैं नाइन इंचेस। सो ये हमारे पास जो है वो ये अब जो जगह है यहाँ पे हमारा एक मास्टर बेडरूम हो जाएगा और इसके साथ एसोसिएटेड हम अभी बाथरूम को भी जो है वो इंश्योर कर लेते हैं इसके साथ, और इसमें हमारा ड्रेस चेंज एरिया भी आ जाएगा। अब हम इस तरफ आ जाते हैं, एक हम और बेडरूम भी, क्योंकि बड़ा हमारा घर है डेफिनेटली दो बेडरूम तो मिनिमम होने चाहिए। अब हम इंश्योर कर लेते हैं एक और बेडरूम, शायद साइज़ उसका थोड़ा सा रिलेटिवली स्मॉल हो जाए और ऑफसेट है एटीन फीट। सो ये हमारे पास लाइन है और ये लाइन है। सो और ऑफसेट हम कर लेते हैं ओ एंटर और नाइन इंचेस। सो ये हमने दो जो है वो अपने मास्टर बेडरूम्स ही समझें इंश्योर कर लिए। अब हम ट्रिम कर लेते हैं ताकि हमारे लिए क्लैरिटी हो जाए। ये हमारे पास एक है और ये भी हमारे पास एक दूसरा जो है हमारा बेडरूम इंश्योर हो गया है। अब हम यहीं से क्विकली आगे जाने से पहले हमने इसके साथ क्योंकि इंश्योर करना है बाथरूम वगैरह, सो डिपेंड करता है। अब हमारे पास डी आई डिस्टेंस की कमांड लगा के विल सी के हमारे पास सताईस फीट तो काफ़ी बड़ा एरिया है, तो इसमें से हम कोई आठ नौ ईजिली जो है वो सपोज ओ एंटर और मैं यहाँ पे नाइन या टेन कर लेते हैं, तो टेन फीट का जो है हम यहाँ पे इंश्योर कर लेते हैं हमारा जो है वो जो होगा बाथरूम और इसके अंदर जो एसोसिएटेड ड्रेस चेंज हम एरिया भी दे देंगे। अब यहाँ पे एक और चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, आपने भी देखनी है, वो ये है कि अब ये वाली जो वॉल है, अब ये नॉन लोड बेयरिंग वॉल होगी। क्यों? क्योंकि असल लोड या इस दीवार पे आ रहा है या इस दीवार पे आ रहा है। अब ये जो अंदर हम वॉल कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं जो कि हमारे बाथरूम की वॉल है, ये क्या है, हमारी नॉन लोड बेयरिंग है, इस पर लोड नहीं आना, ये जस्ट फंक्शनैलिटी के लिए है। सो इसको हम ओ एंटर और 4.5 यानी फोर एंड हाफ इंचेस की ये वॉल हो जाएगी और इधर से हम कर लेते हैं ट्रिम, इसको भी हम कर लेते हैं ट्रिम और इधर से भी हो जाएगा ट्रिम। तो ये हमारे पास जो है वो हमने इंश्योर कर लिया है कि टोटल जो हमारा, और इसको भी हम ट्रिम कर लेते हैं ताकि ईजिली, तो यहाँ पे हमारा जो है ये बाथरूम भी हो जाएगा। काफ़ी बड़ा है साइज़, हम डी आई करके इंश्योर कर लेते हैं। तो आप नोट करें सिक्सटीन बाय टेन, तो ये काफ़ी बड़े साइज़ का है। इसके अंदर अब हम जो है वो सिक्सटीन है तो ओ एंटर करके सेवन फीट के ऊपर जो है हम ये ड्रेस चेंज एरिया दे देते हैं। ये आजकल आपको नॉर्मली आप घरों के अंदर जब जाएँ किसी भी एरिया के अंदर तो डेफिनेटली आपको नज़र आता है यहाँ पे जो है वो आपका ड्रेस चेंज एरिया, और इसके साथ हम यहाँ पे डोर दे के तो ये इंश्योर कर लेंगे। इसी तरह अब ये अंदर वाली जो वॉल है ये भी फोर एंड हाफ की होगी क्योंकि ये भी नॉन लोड बेरिंग है। लोड हमारा मेन वॉल्स के ऊपर है या इस वॉल पे है या इस वॉल पे है, तो ये भी फंक्शनैलिटी के लिए है और इसको हम कर लेते हैं फ़िलहाल ट्रिम। बाकी हम जब आगे डोर और विंडोज़ की तरफ जाएंगे तो हम वहाँ पे इंश्योर करेंगे। तो ये हमने इंश्योर कर लिया कि हमारा ड्रेस चेंज एरिया भी आ गया और ये हमारा एक काफ़ी बड़ा बाथरूम बन जाएगा। डी आई डिस्टेंस की कमांड से हम अगर नोट करें तो ten by eight, it means around एटी और समथिंग स्क्वायर फीट्स हो, काफ़ी बड़ा एरिया है। अब हम नीचे आते हैं और डिसाइड करते हैं कि हमने आगे कैसे मूव करना है। ये हमने इंश्योर कर लिया कि हमारे दो जो है, ये बेडरूम है, ये मास्टर बेडरूम है और ये हमारे सामने। हमारे पास क्योंकि अथॉरिटी ने हमें अलाउ किया हुआ है कि आप 40 स्क्वायर फीट बैक में कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, सो हम बैक में जो है वो 40 फीट। अब यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपने देखनी है। अब इस वॉल को 9 इंच देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि लोड मेनली हमारा यहाँ तक ही आ रहा है। तो ये जो वॉल है इसको हम नॉन लोड बेरिंग ही वॉल होगी, तो इसको हम इंश्योर कर लेते हैं non load bearing wall. So O enter और हम फोर एंड हाफ, क्योंकि बड़ा कोई हमारा स्ट्रक्चर नहीं है तो हम ज़रूरी नहीं कि ऐसे ही अपनी जो है वो आ, पैसे ज़्यादा लगाएं और इसको हम फ़िलहाल एक्सटेंड कर लेते हैं दोनों लाइंस को, और ये एक्सटेंड हो गई हैं, इसको हमारा ये डिलीट हो जाएगी और वो जो हमारी वॉल है ये हमारी एक्सटेंड कर लेते हैं, इसको भी हम आगे की तरफ, और इसको जो है वो ये हमारी इंश्योर हो जाएगी कि ये हमारे पास नज़र आ गई और इसको हम शिफ्ट प्रेस करके ट्रिम कर लेते हैं। तो ये हमने क्या किया कि यहाँ तक हमारी लोड बेरिंग वॉल आ रही है और ये नॉन लोड बेरिंग वॉल है, क्योंकि यहाँ पे अब यहाँ पे अथॉरिटी हमें अलाउ करती है तकरीबन 40, तो ये हमने 7 ऑलरेडी छोड़ी हुई है, तो इसका मतलब है ओ और 6 फीट का हम ऑफसेट दे सकते हैं इस तरफ, तो हम इस स्पेस को भी यूज़ कर लेते हैं और ओ एंटर, और ये होगा फोर एंड हाफ फीट क्योंकि ये भी जो है वो हमारी नॉन लोड बेरिंग वॉल है। तो ये हमारे पास जो है वो ट्रिम, और इसको भी ट्रिम कर लेते हैं और इसको भी, तो ये हमारे पास इस तरफ से भी एक स्पेस इंश्योर्ड है और ये जगह तो वैसे खाली छोड़नी है। अब हम ज़रा नीचे आ जाते हैं। अब हमने मेनली लिविंग एरिया देना है, किचन देना है, drawing room, stairs, powder room, powder area को इंश्योर करेंगे, सो वो हम स्टार्ट कर लेते हैं। अब अगर आप नोट करें तो ये हमारे पास कितनी जगह है, हम पहले क्लियर कर लें। सो दिस इज़ डी आई और ये हमारे पास है एट बाई थ्री और ट्वेंटी सिक्स बाई समथिंग। यहाँ पे हम देते हैं एक पैशियो। पैशियो का पर्पज़ क्या होगा, अगर आप नोट करें तो इस रूम को तो इस विंडो, इस ओपन स्पेस से मिल जाएगी, बट अब ये जो यहाँ पे हमारा लिविंग एरिया बनेगा उसकी कोई विंडो नहीं बन सकती, क्योंकि इस तरफ तो आप दीवार कंस्ट्रक्ट करके हम खड़े हैं। तो यहाँ पे हम वो पैशियो दे देंगे। आप इसको खुद से लिटरेचर से जाके सर्च आउट करेंगे तो ईजिली जो है वो आप देख सकते हैं। पेशियो क्या है कि ये ओपन टू स्काई होगा, यानी वो जगह होगी, इसके ऊपर कुछ भी हम नहीं बनाएंगे, डायरेक्ट सूरज यहाँ पे आ रहा होगा। यहाँ पे हम डांसिंग फाउंटेन दे सकते हैं क्योंकि हम काफ़ी बड़ा साइज़ का देने लगे जाने जा रहे हैं। हम इसके अंदर जो है वो प्लांटेशन, किसी डिफरेंट टाइप के प्लांट्स लगा सकते हैं। इवन हम यहाँ के अंदर जाके कुछ चेयर्स भी लगा सकते हैं अगर हम बैठना चाहें, अगर वो बड़ा है पेशियो। तो इसके डिफरेंट पर्पज़ हैं, आप मैं थ्योरी में नहीं जाना चाह रहा, आप इसको खुद से जब देखेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। सो हम यहाँ पे पेशियो को इंश्योर कर लेते हैं। यहाँ पे दरमियान में हम एक ग्लास की वॉल दे देंगे ताकि वो ग्लास को हम जब चाहें उसको ओपन करके ईजिली जो है वो व्यू देख सकें। सो पेशियो को जो है आ, मैं यहाँ पे ओ एंटर करता हूँ और 17 फीट का दे देते हैं, ये एट बाई सेवनटीन हो जाएगा। ये हमारे पास इस तरफ, तो ये हमारे पास बन जाएगा पेशियो। ऊपर हम कर लेंगे ट्रिम अभी क्योंकि हमें ज़रूरत नहीं है।
इसको भी हम ट्रिम कर देंगे और नीचे से भी ट्रिम। अब पैशियो के लिए तो अगेन ये नॉन लोड बेरिंग वॉल होनी चाहिए, क्योंकि पैशियो को तो ज़रूरत ही नहीं है इतनी बड़ी वॉल की, तो फोर एंड हाफ होगी। सो ओ एंटर और फोर पॉइंट फाइव इंचेस का जो है वो हम इंश्योर करते हैं कि ये वाली वॉल होगी और इस तरफ से जो है हम इसको ट्रिम कर लेते हैं, ये भी ट्रिम हो जाएगी या वैसे डिलीट हो जाएगी और इसको हम इधर से कर लेते हैं। ये वॉल हमने अंदर लगाई है, ये इस तरफ से जो है वो ट्रिम हो जाएगी, तो ये बड़ी वॉल रहेगी और ये वॉल जो है ये ये हमारी बन जाएगी छोटे साइज़ की। इसको भी हम डिलीट कर देते हैं और इसको हम रिमूव कर देंगे। तो ये जो है हमारा पैशी हो जाएगा और ओ एंटर और इसको भी हम फोर एंड हाफ इंच कर देते हैं, इस तरफ से भी हमें नहीं ज़रूरत। तो ये जो है बाकी हम अब जितने रिमेनिंग पोर्शंस हैं ट्रिम कर लेते हैं और इसके अंदर हम एक तरफ से डोर दे देंगे, एक तरफ से हम बहुत बड़ी एक खिड़की लगा देंगे इसे ग्लास विंडो ताकि हमारे लिए। तो ये हमने दे दिया पैशियो, ये हमारा बेडरूम था, ये हमने ऊपर इंश्योर कर। अब नीचे आ रहे हैं हम और यहाँ पे इसकी भी हमें इसको भी हम ट्रिम कर लेते हैं और इसको हम वैसे डिलीट कर देंगे। अब हम आ जाते हैं नीचे, अब हम स्टार्ट से स्टार्ट कर लेते हैं। ये हमारे पास एरिया अभी बचा हुआ है, ज़रूरी नहीं कि हमने इधर ही इसको हम डिलीट भी बाद में कर सकते हैं। अब हमने इंश्योर करना है डेफिनेटली स्टार्ट में, अब हमने इस तरफ जगह छोड़ी है तो हमारी मेन गेट जो है वो इसी तरफ ही रहेगा, डोर में जब हम जाएंगे तो क्रिएट कर लेंगे। अब हम इंश्योर करते हैं अपना ड्राइंग रूम का एरिया, सो से हम 18 फीट कर लेते हैं इसको यहाँ से, और अगर हम चाहें तो एग्जैक्टली अगर आ, हम इस वॉल्स के साथ भी कंटिन्यू कर सकते हैं। सो इट डिपेंड्स कि हम अलहदा करना चाह रहे हैं, और क्योंकि ये लोड बेयरिंग होगी सो ओ एंटर और नाइन इंच का जो है ये ऑफसेट भी आ जाएगा। और इसी तरह अब हमने ये वाली लेंथ इंश्योर करनी है, सो से ओ एंटर ऑफसेट 17 फीट हम इसको दे देते हैं, तो ये हमारी 17 हो गई। और इसी तरह ओ एंटर और 9 जो है वो हम यहाँ पे इंश्योर कर लेते हैं इंचेस, ये भी क्योंकि लोड बेयरिंग होगा तो ये हमारे पास जो है वो अब थोड़ा सा कन्फ्यूजन आपकी क्लियर कर देते हैं। इसको भी हम ट्रिम कर लेते हैं, इसको भी ट्रिम कर लेते हैं, इसको भी ट्रिम, ये भी ट्रिम और ये वाला एरिया भी ट्रिम। तो ये जो है हमारे पास ये वाली वॉल तो डेफिनेटली एज इट इज़ रहेगी, सो ये हम ट्रिम कर लें। तो ये हमारे पास बन गया हमारा ड्राइंग रूम। अब हम और इस तरफ अब ये ड्राइंग है तो ये अंडरस्टूड है, इस तरफ हमारा कार पोर्च बनेगा। तो इसका मतलब है जब कार पोर्च बनने जा रहा है तो फिर ये वाली वॉल्स की ज़रूरत नहीं रहेगी। सो हम इसको ट्रिम करना चाहें तो इसको एक्सटेंड कर लें तो फिर हमारे लिए आसानी के साथ, और इसको भी हम फ़िलहाल एक्सटेंड कर लेते हैं। तो ट्रिम करेंगे, अब हम इसको भी ट्रिम कर लेते हैं, इसको भी ट्रिम कर लेते हैं। फ़िलहाल हमें इस ये वाले एरिया की जो है वो ज़रूरत नहीं है, और इसको भी हम ट्रिम कर लेते हैं अभी। तो ये हमारे पास जो है काफ़ी बड़ी हमने स्पेस दी है, क्योंकि बड़ा घर है तो यहाँ पे गाड़ियाँ भी ज़्यादा होती हैं लोगों के पास, तो यहाँ पे इजीली जो है आप मल्टीपल टाइप्स की व्हीकल्स को जो है वो पार्क कर सकते हैं, एक दो तीन चार किसी भी तरह की। और ये हमारा ड्राइंग रूम है, इसकी हम आ, ये वाली लाइन भी शायद हमसे ट्रिम हो गई है, तो let's draw this line, turning ortho on कर लेते हैं हम और इसको हम एक्सटेंड कर लेते हैं इसको यहाँ तक, और इसको कर लेते हैं ट्रिम। सो यहाँ तक जो है ये हमारे ड्राइंग रूम हो चुका है। सो, ये हमने जो है हमारा कंप्लीट हो गया, जिसमें हमने बेसिक स्ट्रक्चर, अभी हमने मज़ीद हम लिविंग एरिया को, अपनी स्टेयर्स को भी इंश्योर करेंगे, पाउडर रूम इंश्योर करेंगे और देन विल प्रोसीड, हम आगे जो है वो फर्दर मूव करेंगे। तो इस टॉपिक के अंदर हमने स्टार्ट कर दी है डिज़ाइनिंग और आपने देखा थोड़ी सी मैंने पेस को तेज़ रखा है क्योंकि ये आप सारी कमांड्स कर चुके हैं। मेनली हम ट्रिम, ऑफसेट, एक्सटेंड इन्हीं कमांड्स को इस्तेमाल करते आ रहे हैं और अब इंशाल्लाह आपके लिए भी आसानी होगी जब डिज़ाइन करेंगे आप इस तरह के घर या ऐसे बड़े घर। सो अब हम आगे आने वाले टॉपिक्स में क्विकली आने वाले तीन चार टॉपिक्स के अंदर इस पूरे प्लान को जो है वो कंप्लीट करेंगे।